लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए TV1Indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।
नवी मुंबई में आज जारी आंशिक लॉकडाउन के बीच एपीएमसी मंडियों के लिए नई एसओपी जारी की गई है। नवी मुंबई मनपा और बाजार समिति प्रशासन की ओर से वाशी की सब्जी मंडी के लिए यह नई गाइडलाइन जारी की गई। नई एसओपी के अनुसार अब भाजी मंडी रात 10 बजे से सुबह 10 बजे तक चलेगी। पहले यह समय रात 2 बजे से सुबह 10 बजे तक हुआ करता था। वहीं मार्केट में 200 से अधिक ग्राहकों को जाने पर पाबंदी होगी। मोटरसाइकिल और कारों को मार्केट में प्रवेश नहीं मिलेगा। सार्वजनिक ठिकानों पर थूकने पर एक हजार रुपए का दंड होगा। इसके साथ ही सैनिटाइजेशन और एंटीजन टेस्ट पर भी जोर रहेगा।
नवी मुंबई की एपीएमसी मंडियों में जुट रही भीड़ एक बार फिर कोरोना संक्रमण का अल्टीमेटम देने लगी है। इसे देखते हुए बाजार प्रशासन और नवी मुंबई मनपा ने सब्जी मंडी के लिए नई एसओपी जारी कर दी है। नई गाईडलाईंस के मुताबिक अब वाशी की सब्जी मंडी रात 10 बजे से सुबह 10 बजे तक यानी 12 घंटे खुली रहेगी। इससे पहले सब्जी मंडी रात 2 बजे से सुबह 10 बजे तक यानी 8 घंटे चलती थी। सब्जी मंडी में कई पाबंदियां भी लगाई गई हैं। अब यहां 200 से अधिक ग्राहकों को जाने पर पाबंदी होगी। मोटरसाइकिल और कारों को मार्केट में प्रवेश नहीं मिलेगा। बाजार प्रशासन द्वारा कोरोना संक्रमण रोकने के लिए पहले की तरह यहां सैनिटाइजेशन और एंटीजन टेस्ट को तेज किया जाएगा। वहीं स्वच्छता की अवहेलना करने वाले और सार्वजनिक ठिकानों पर थूकने वालों को एक हजार रुपए जुर्माना लगेगा। हालांकि इन दिशा निर्देशों का कितना पालन होगा, यह देखने वाली बात होगी। Bureau report, TV1 India.